बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome back to Anushy Kitchen. आज मैं आप लोगों के लिए मज़ेदार custard की रेसिपी लेकर आई हूँ। चलें फिर रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक कप दूध लेंगे, उसके अंदर आपने custerd powder मिक्स करना है। आठ चम्मच आपने भर के custerd powder के इस दूध के अंदर डाल देना है, उसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। अच्छे तरीके से मिक्सिंग कर लें, फिर custard जो है ना अच्छे तरीके से दूध के अंदर मिक्स हो जाए। देखिए अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है। बस इसको थोड़ा सा मिक्स करें और एक साइड पे रख दें। अब डेढ़ लीटर दूध लेंगे, उसको पतीले में डालेंगे, उसको बॉयल होने के लिए रख देंगे। इसको एक दफ़ा मिक्स कर लें। इसको ढक के थोड़ी देर के लिए इसको बॉयल होने दें। इसका दूध बॉयल हो चुका है। इसको एक दफ़ा मिक्स करें अच्छे तरीके से। अब इसके अंदर आपने तीन से चार इलायची डाल देनी है। और एक कप आपने भर के चीनी का ऐड कर देना है। इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। बस चीनी जब इसके अंदर अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएगी, इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। फिर इसके अंदर हम custard आस्ता आस्ता करके डालेंगे। चीनी अच्छे तरीके से मिक्स हो चुकी है। अब जो हमने मिक्सर पहले तैयार करके रखा था उसको आस्ता आस्ता आपने थोड़ा थोड़ा डालते जाना है और साथ साथ चम्मच हिलाते जाना है। एक ही दफ़ा में डाल देंगे तो वो फिर custard जो है ना उसके अंदर लम्स बन जाएंगे, वो बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा। थोड़ा थोड़ा डालते जाएं और उसको अच्छे तरीके से मिक्स करते जाएं। अब आपने इसको तब तक इसको चलाते जाना है, पकाना है बस आपने, जब ये गाढ़ा हो जाएगा। जैसे ये गाढ़ा होगा, ठीक सा होगा, तो हम बस इसको उतार लेंगे। ये देखिए अच्छे तरीके से ये पक चुका है, गाढ़ा हो चुका है। बस आप इसको हिलाएं थोड़ा सा चम्मच से।
इसको थोड़ा सा मिक्स करें, अच्छे तरीके से पकाएं बस। इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। कस्टर्ड ठंडा हो चुका था। अब हम इसको डेकोरेट करेंगे, डिश आउट करेंगे। सबसे पहले आपने नीचे fruit cake की इस तरह आपने नीचे चूरा करके उसकी लेयरिंग कर लेनी है। देखिए इसको अच्छे तरीके से जो है ना आपने इस तरह प्रेस कर देना है। देखिए अच्छे तरीके से सेट हो गया। अब इसके ऊपर हम कस्टर्ड डालेंगे। देखिए कस्टर्ड ठंडा हो गया, थोड़ा गाढ़ा हो गया, इसलिए आपने पहले से इसको ना ज़्यादा नहीं पकाना। ये ठंडा होने के बाद गाढ़ा हो जाता है और मज़ीद। चलिए अब इसके ऊपर हम इस तरह सजावट कर लेंगे, जिस तरह भी आप इसको डेकोरेट करना चाहें। थोड़ा सा हमने ऊपर fruit cake की इस तरह लाइनिंग लगाई है। साइड में इस तरह हमने बादाम और कोकोनट इस तरह आपने डाल देना है। अब इसके ऊपर हम इस तरह जाली लगाएंगे। बहुत ही मज़ेदार और यम्मी सा custard हमारा तैयार है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़े का बनता है custard. और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इसी तरह की अच्छी अच्छी और मज़ेदार सी क्विक सी रेसिपीज़ आप तक पहुंचती रहें। लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। Thanks for watching Anushy Kitchen.